जय हिंद। अच्छा एक बात बताओ कि RRB JE वाला जो फॉर्म निकला है उसको भरा कि नहीं अभी तक? पिछले लेक्चर में हम बता चुके हैं कि 30 अगस्त तक भरने का डेट है, 7951 वैकेंसी है और RRB JE जो है वो लेवल सिक्स का जॉब है, ठीक है, लेवल सिक्स जिसको कि हम लोग बयालीस सौ ग्रेड पे कहते हैं। तो ये सारा कुछ पिछले लेक्चर में बता चुके हैं, लेकिन फिर भी जो लोग डायरेक्ट इस लेक्चर को देख रहे हैं, पिछला नहीं भी देखा हो, उनको भी बता दें कि बयालीस सौ ग्रेड पे का जॉब कोई बुरा नहीं है, अच्छा खासा इसमें पैंसठ से सत्तर हज़ार के बीच में आपको इन हैंड सैलरी मिल जाएगी अभी के स्थिति में अलग अलग शहरों के हिसाब से, ठीक है। तो अगर बी बी टेक डिप्लोमा हो टेक्निकल तो आप भर सकते हैं, इसलिए लास्ट डेट का इंतजार नहीं करिए, 25 तारीख तो ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो बिना टाइम गंवाए हुए पहले ये काम कर लो और उसके बाद देखो ये lecture 2 जो है LCM HCF का चल रहा है। सभी तरह के क्वेश्चन आरआरबी में जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उसको हम लोग एक अलग ही फंडा से पढ़ रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है वीडियो, काफ़ी मज़ा आएगा, ठीक है। तो चलो हम लोग शुरू करते हैं, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए इसको देखते हैं। देखो पहला नंबर क्वेश्चन देखो, 16 24 36 52 54, ठीक है, इसका एलसीएम पूछा जा रहा है। तो एक तो तरीका है वो ये बचपन वाला जो घेर घार के बना लेते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका है मेरा जो हम बताते हैं कि आप नंबर्स को पहचानिए, और एलसीएम के बहुत सारे तरीके lecture 1 में देख दिए गए हैं, मैंने बताए हैं जो। एक बार मेरा रिक्वेस्ट है कि उस लेक्चर को ज़रूर से जाके देखिए, हम एंड स्क्रीन पर भी डाल देंगे और कमेंट इसके डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे उसका लिंक जो है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप उसको देख के आते हैं तो काफ़ी फ़ायदा होगा। देखो ये बावन जो है, बावन के बारे में हम लोग क्या कह सकते हैं कि इसमें एक तेरह आता है, नहीं चार गुना तेरह होता है बावन, तो ये तेरह से भाग लगना चाहिए क्योंकि एलसीएम में तो क्या है इन सभी संख्याओं से भाग लगेगा। तो पहले ये तेरह देख लेते हैं, बाकी दो तीन चार उससे तो जनरली लग ही जाता है सब में, ठीक है। तो तेरह से चेक करके देखो, अगर छप्पन सौ सोलह में लगाओगे <coughs> तो तेरह चौका बावन, चार छप्पन इकतालीस हो गया, तेरह तेरह तिया उनचालीस, चालीस इकतालीस, दो है, फिर छब्बीस, तेरह दूना छब्बीस, तेरह से इसमें तो लग गया, इसमें नहीं लग गया, क्यों? क्योंकि देखो तेरह चौका बावन चार सौ हो जा रहा है और प्लस में शेष जो है वो सोलह बच रहा है, सोलह में भी एक बार ही तेरह से लगेगा तो बी तो गया। सी नंबर क्या है, अगर चार सौ बत्तीस में लगाते हैं तो तेरह तिया उनचालीस, चार तैतालीस, फिर बयालीस बच रहा है तो तेरह से नहीं लगा, खत्म हो गया। छप्पन सौ अट्ठारह में देखेंगे तो भाई जब छप्पन सौ सोलह में लग गया है तो छप्पन सौ अठारह में कहाँ से लग गया, इससे दो ही तो ज़्यादा है, ठीक है। तो ये तरीका है जिससे कि ये आंसर हम लोग पता कर पाए कि क्या क्या हो सकता है, ठीक है। लेकिन मान लो ये बात नहीं आता है, देखो हम हर तरीका आप लोग को बताते हैं, जरूरी नहीं है कि हम एक तरीका बता दिए और उसी से क्वेश्चन बन ही जाए। हम इस संभावना को लेकर चलते हैं कि लड़कों को हो सकता है कि डायरेक्ट ऑप्शन चेक कर नहीं कर पा रहे हैं, तो मेथड भी जो सबसे आसान वाला मेथड जिससे सबसे आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाए वो आए, ठीक है। और आप एग्जाम देने के बाद हमारे कमेंट बॉक्स में आके लिख सकें कि हाँ सर आप जो तरीका बताए थे उससे क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व हो गया और वही क्वेश्चन सब आया था, तो अच्छा लगेगा। देखो मेरा उद्देश्य कभी भी आप लोग से ऐसा नहीं है कि कुछ विशेष पाया जाए। आप देख सकते हैं ये 25 अगस्त है, कल सुबह ये वीडियो शेड्यूल हो जाएगा, रात के बारह बज के चौबीस मिनट हो रहे हैं, ठीक है। तो आप कमेंट में ये लिख सकें कि मेरा बताया हुआ मेथड आपको काम में आया, इसी से मेरे को बहुत खुशी मिल जाएगी, उससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। कभी कोई पूछे कि हाँ जी किससे पढ़े हो, तो बता देना कि कोई अननोन पर्सन था जिसका ना चेहरा पता था कौन था, ना नाम पता है, उससे यूट्यूब पे कुछ लेक्चर्स देखे थे, उसी से क्वेश्चन सॉल्व हो गया, उससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो देखो इसको हम लोग घेर के तो बनाएंगे नहीं, ये कसम खा रखे हैं पहले ही कि वो बच्चों वाला मेथड है और बचपन की गलतियाँ नहीं करनी है। तो 16 को क्या लिख सकते हैं भाई, 16 होता है 2 का पावर 4, है ना, मतलब 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2, चलो पूरा ही लिख देते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। 24 क्या होता है भाई, तो 8 या 24 होता है, तो इसमें 3 बार 2 है, एक बार 3 है। 52 क्या होता है, तो 13 चौका 52 है, तो 2 गुना 2 गुना 13, ठीक है। ये भी देखो इतना हम जो लिख रहे हैं ना, ये भी लिखने का जरूरत नहीं पड़ेगा अगर सही तरीके से जो हम लोग लगभग 150 क्वेश्चन करेंगे इसमें, डेढ़ पौने दो सौ क्वेश्चन, आप मेरे साथ बस करते जाइए, हर चीज़ उंगलियों पर हो जाएगा, मुजबानी देख के क्वेश्चन का आंसर करने लगोगे, इतना प्रैक्टिस हम करा देंगे। 54 क्या होता है, 27 गुना 54 होता है, तो 2 गुना 27 को क्या लिख सकते हैं, 3 गुना 3 गुना 3, ठीक है। तो एलसीएम में क्या होगा, 2 सबसे ज़्यादा बार यहाँ है, कितनी बार है, 2 का पावर 4 मतलब 16। उसके बाद 3 कितनी बार है, तो यहाँ एक बार है, यहाँ 3 बार है, मतलब 27। उसके बाद क्या है भाई, एक 13 है यहाँ पे, तो एक 13 आएगा। आया बात समझ में। अब देखो अगर ध्यान से देखोगे तो 16 में 3 बार 2 था, 27 में 3 बार 3 था, तो अगर 16 में से एक दो को कोई अलग कर ले तो 27 अठे, या कहो 3 दुना 6 का क्यूब है ना, 3 गुना 2 जो है ये 3 बार आ रहा है, 3 बार 3 और 3 बार 2, मतलब 6 गुना 6 गुना 6 तो आएगा ही, और 6 का क्यूब हम लोग को पता होता है 216, इसको 13 से गुना करना है, और 2 गुना सोल, दो सौ सोलह कितना होगा, 432 गुना 13। ये सब हम वो बता रहे हैं जिसमें आपको गुना करके देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, मुजमानी आप काम कर सकते हैं। अब ये जो चीज़ आ गई ये 13 के पहाड़ा पे डिपेंड कर रहा है और कोई गुना नहीं करना है, तो 13 के पहाड़ा पे डिपेंड कर रहा है, तो इसको गुना करने के लिए हम लोग लिख के नहीं करेंगे, सीधा करेंगे। देखो 13 दूना 26 का 6, बाकी का 2, फिर 13 तिया उनचालीस और दो इकतालीस का 1, बाकी 4, 13 चौका 52 और 4 कितना हो गया 56, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। लेकिन इतना सारा मेहनत तो करना पड़ा है ना, और घेर घार के बनाते तब तो और भी ज़्यादा टाइम लगता, ठीक है। तो इतना करने से अच्छा है कि ऑप्शन चेक कर लें। अभी देखो आगे जो क्वेश्चन सब आ रहे हैं उसमें और भी एक से बढ़कर एक ट्रिक हम लोग देखेंगे। तो क्या कहा जा रहा है, 24 96 36 का एलसीएम ज्ञात करो। बहुत आसान सा सवाल है, आप चाहे तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन हम जो करने जा रहे हैं उसको ध्यान से समझो। देखो भले आपको कुछ आसान लगे लेकिन सीखने के लिए बहुत कुछ नया मिलेगा, ठीक है। देखो पिछले वीडियो में भी हम बताए थे कि जो संख्याएं दी हुई हो उसमें देख लो कि पहले कोई संख्या पूरा पूरा भाग तो नहीं लगा रहा है। तो देखो 24 जो है छियानवे में पूरा भाग लगाता है, तो ये 24 को भगा दो बाहर कि जाओ तुम्हारा यहाँ कोई जरूरत है नहीं, ये अब किसी काम का रहा नहीं, क्योंकि चौबीस छियानवे में पूरा भाग लगा रहा है तो छियानवे ही इसका एलसीएम हो गया चौबीस और छियानवे का। तो हम लोग छियानवे और छत्तीस पर ही विचार करेंगे कि इनका एलसीएम क्या होगा। आ रहा बात समझ में? तो वैसे तो आप डायरेक्ट भी अगर थोड़ा सा कैलकुलेशन फास्ट हो तो आप देख सकते हैं कि नौ तिया सत्ताईस और छः तिया अठारह, दो सौ अट्ठासी यहाँ पे दिख रहा है और यही आंसर होना चाहिए छियानवे से भाग लगने वाला, ठीक है, क्योंकि छत्तीस के पहाड़ा में दो सौ अट्ठासी आता है, ये पता है हमको, ठीक है। छत्तीस चौका होता है एक सौ चौवालीस और छत्तीस अठे होता है दो सौ अट्ठासी, ठीक है। लेकिन अगर मान लो ये नहीं कर पा रहे हैं तब भी देखो छियानवे और छत्तीस दोनों बारह के पहाड़ा में आता है, तो छत्तीस को तो हम ये कह सकते हैं कि भाई ये क्या है, बारह तिया छत्तीस, और छियानवे क्या है भाई, तो बारह अठे छियानवे, मतलब एलसीएम जो होगा उसमें ये बारह जो कॉमन है वो तो होगा ही, एक बार तीन भी आएगा एक बार आठ भी आएगा। फिर आप देख के कहेंगे कि सर ये क्या तरीका हो गया, अभी तक तो अभाज्य संख्या से ही निकालते थे, ये आप कैसे कर रहे हैं। तो देखो हम जो कर रहे हैं उसमें ये जो बारह कॉमन ढूंढा गया ये वास्तव में इसका मौसा है इन दोनों संख्याओं का, जिससे दोनों में पूरा पूरा भाग लग रहा है, ठीक है। तो इस बार ये बारह तो आएगा ही आएगा एलसीएम में, उस बारह के अलावे जो संख्याएं हैं उसको भी ले लिया, ठीक है। तो <clears throat> अब इसको गुना करना बहुत आसान है, क्योंकि देखो बारह अठे छियानवे, छियानवे दिया कितना, दो सौ अट्ठासी, ये चीज़ कर सकते हैं। इसके अलावे और क्या दिमाग लगाया जा सकता है, देखो नंबर्स पे, नंबर्स को सोचोगे गहराई से ना बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। मैथ क्या है, नंबर का गेम है। अगर आप नंबर्स को पहचानना सीख लिए कि अरे सोहन लाल तुम तो वही हो जिसे दस दिन पहले बस स्टैंड पे देखा था, ठीक है, इतना अगर मेमोरी हो गया नंबर को देखते के साथ कि ये वही है, तो आपके आधे क्वेश्चन तो एग्जाम में ऐसे ही बन जाएंगे। क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ऑप्शन भी रिपीट होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आपको हम दिखा देंगे ऐसे, ठीक है। देखो आठ तिया चौबीस है, चौबीस को बारह गुना चौबीस कर सकते हैं, नहीं, बारह गुना बारह गुना दो, बारह बारह एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का डबल दो सौ अट्ठासी, ऐसे भी सोच सकते हैं। कितना तरीका बता दिया इसी क्वेश्चन में आप लोग को, ठीक है। देखो थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन आप लोग को हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा हर क्वेश्चन में। देखो चौदह, पैंतीस और छप्पन का एलसीएम बताना है, ठीक है। तो भाई यहाँ पीछे पाँच दिख रहा है, जीरो तो आना ही चाहिए, सभी में है। चौदह का मतलब है चौदह से भाग लगेगा, तो भाई चौदह से भाग लगने वाला भी सब दिख रहा है, है ना, चौदह पैंतीस छप्पन में। अब तो हम लोग ये कर सकते हैं कि चौदह क्या है भाई, चौदह है दो गुना सात, पैंतीस क्या है पाँच गुना सात, छप्पन क्या है आठ गुना सात, ठीक है। तो एलसीएम कैसे मिलेगा, ये आठ जो है ये वास्तव में तीन बार दो है, दो गुना दो गुना दो, तो तीन बार दो ले लो, दो गुना दो गुना दो, है ना, एक बार सात सब में है, एक बार पाँच है, तो पाँच गुना सात, तो देखो आठ पचे चालीस, चालीस सते दो सौ अस्सी, आंसर ऑप्शन नंबर ए हो गया। आया बात समझ में किस तरीके से सॉल्व किया गया इसको? गुणनखंड वाला मेथड हमेशा आप लोग को आसान पड़ेगा। अब देखो इस तरह के जो क्वेश्चन है, ये वाले जो क्वेश्चन है, ये काफ़ी कैलकुलेटिव हो जाते हैं लड़कों के लिए। इसके लिए देखिए हर क्वेश्चन में हम कुछ ना कुछ बढ़िया बात बताएंगे आप लोग को। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। देखो अगर बोरिंग लगे वीडियो कहीं भी किसी स्टेज पे तो आपकी मर्जी है, आप छोड़ के जा सकते हैं, लेकिन ये बात याद रखिए कि मंजिल तक वही पहुंचेंगे जो रास्ता तय करने से डरेंगे नहीं। और ये सब जो हम लोग काम कर रहे हैं ना, ये रास्ता तय करने वाला काम ही है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन में जो छोटी छोटी चीज़ें सीखी जाती है वो आपको एग्जाम में नंबर देखे जाएगा और आप रिजल्ट पाएंगे। उस दिन को याद कीजिए जिस दिन आपकी कामयाबी शोर मचाएगी। अगर कोई पढ़ने का मन नहीं करे ना, मन करे अरे वीडियो स्किप कर देते हैं, थोड़ा सा डांस वांस कॉमेडी ये सब जो एक्टिंग चलता रहता है लोगों का वो सब देखते हैं, ज़्यादा मजा आएगा। अगर कभी ऐसा मन करे तो अपने माँ बाप का चेहरा याद कर लीजिएगा जो बहुत उम्मीदों से आपको खर्चा देकर शहर भेजे हैं पढ़ने के लिए, ठीक है। या फिर आप घर में भी रह के पढ़ाई करते हो, एक माँ बाप की हमेशा उम्मीद रहती है अपने बच्चों से कि वो उनके दिन को बदलेंगे, वो अपनी जो वर्तमान परिस्थिति में है उससे आप उनको बाहर निकालेंगे। तो ये जो है चीज़ है इसको हमेशा ध्यान में रखिएगा। और मान लीजिए कि आप बहुत अच्छे घर से भी हैं तो भी आपके ऊपर जिम्मेदारी है कि आप अपने आगे की लाइफ को सही करें, ठीक है। माँ बाप के भरोसे नहीं बैठें, आप उनका भरोसा बने, उनके भरोसे खुद मत बैठें, ठीक है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे दो तीन चार पाँच छः से विभाजित किए जाने पर एक शेष बचता है, किंतु सात से विभाजित किए जाने पर कुछ शेष नहीं बचता है। बहुत बढ़िया बात। तो देखो सात से विभाजित होना चाहिए सभी संख्या। अब इसमें से किसी भी एक को अगर चेक कर लो, मान लो तीन सौ आठ को ही चेक कर लेते हैं, तो सात चौका अट्ठाईस दो तीस, सात चौका अट्ठाईस, तीन सौ आठ में सात से लग रहा है तो तीन सौ आठ से सात कम है बी, इसमें भी लगेगा, तीन सौ आठ से सात ज़्यादा है इसमें भी लगेगा, इससे सात ज़्यादा ये है तो इसमें लगेगा, सभी में सात से भाग लग रहा है, ठीक है। तो इस सात से भाग लगने वाला जो मुद्दा है वो तो यहाँ पर काम कर नहीं रहा क्योंकि सभी में सात से भाग लग रहा है। यहाँ एग्जामिनर थोड़ा सा चालू हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे कि कहा जा रहा है कि दो तीन चार पाँच छः से भाग देने पर एक शेष बचता है, ठीक है। तो इसका मतलब जो ये ऑप्शन आपको दिया हुआ है उसमें से अगर आप माइनस वन करते हैं तो माइनस वन करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो इन सबसे भाग लगना चाहिए। तरीका तो कहता है कि इनके एलसीएम से भाग लगना चाहिए, लेकिन एलसीएम होता ही वही है कि सभी संख्याओं से भाग लगे। तो हम ये मान के चलेंगे कि दो तीन चार पाँच छः इन सबसे भाग लगना चाहिए, या कहें इनके एलसीएम से भाग लगना चाहिए। तो हम एलसीएम निकालने पे क्यों मेहनत करें, हमको दिख रहा है यहाँ पाँच है, तो जो एक घटाने के बाद जो संख्या मिलेगा उसमें इस पाँच से जरूर भाग लगना चाहिए। तो देखो इसमें से एक घटाओगे तो क्या आएगा तीन सौ इक्कीस, पाँच से लगेगा तो बोलोगे नहीं सर लगाने का भी तो जरूरत नहीं है। माइनस वन करेंगे तो आएगा तीन सौ सात, इसमें लगेगा नहीं लगेगा। तीन सौ एक में से एक घटाएंगे तो आएगा तीन सौ, इसमें पाँच से लगेगा लगेगा, डी वाले में लगेगा नहीं लगेगा क्योंकि तीन सौ चौदह आएगा। तो इतना सा काम सोचने में दो सेकंड से ज़्यादा का टाइम आपको एग्जाम में नहीं लगने वाला, मेरी गारंटी है। और नहीं तो फिर घेर घेर के इसका एलसीएम निकालोगे, फिर उसको गुना कर करके चेक करोगे कि कहाँ पे जाके वो आ रहा है।
अगले क्वेश्चन में हम आपको मेथड भी बताएंगे, ठीक है, कि अगर मान लो ये सब तरीका नहीं आता है दिमाग में तो मेथड से कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे देखो क्या कहा जा रहा है, वो छोटी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 9 8 10 12 से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में तीन शेष बचे। तो पहले तो मेरा वाला ट्रिक कि तीन घटाने पर क्या होना चाहिए, 9 8 10 12, 9 8 10 12, इन सबसे भाग लगना चाहिए। तो सबसे भाग लगेगा उसी संख्या में <coughs> जिसके पीछे जीरो होगा। काहे काहे कि यहाँ पर दस है और दस से उसी में भाग लगेगा जिसमें जीरो होगा, ठीक है। तो तीन घटाने पर जीरो किसमें नजर आएगा, तो भाई ऑप्शन नंबर सी में तीन घटाओगे तो तीन सौ साठ दिखेगा, बाकी किसी में जीरो नहीं आएगा, ठीक है। तो आप ये भी कह सकते हैं कि सर खाली दस वाला क्यों चेक कर रहे हैं, तो भाई दस से भी तो लगना जरूरी है, बाकी से लग जाए दस से ही ना लगे तो काम बना कहाँ। तो वैसा नंबर हम लोग ढूंढ के पकड़ते हैं जिससे कि चेक करना आसान हो जाए, ठीक है। तो पाँच का, दस का, इन सब चीज़ों का हम लोग पकड़ते हैं। ये सब अगर ना रहे पाँच और दस वाला तो फिर तीन वाला नंबर पकड़ते हैं जिसमें अंकों का जोड़ चेक करना बहुत आसान होता है, नौ वाला नंबर पकड़ते हैं, ठीक है। तो ये सब तरीका है जो आपको हम हर क्वेश्चन में बताएंगे ताकि आपका कैलकुलेशन फास्ट हो जाए, तूफानी गति से क्वेश्चन सॉल्व होगा रॉकेट की तरह, ठीक है। अब देखो ये तो हो गया, पिछले क्वेश्चन में हम वादा किए थे कि अभी बताएंगे हम मेथड। मेथड देखो नौ आठ दस बारह से भाग लगना चाहिए, ठीक है। तो पहला तरीका है कि घेर के निकालो एलसीएम। दूसरा तरीका मेरा क्या है कि हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो नौ को तोड़ेंगे तो क्या आएगा भाई, तीन गुना तीन, आठ को तोड़ेंगे तो दो गुना दो गुना दो, दस को तोड़ेंगे तो दो गुना पाँच, बारह को तोड़ेंगे तो दो गुना दो गुना तीन, ठीक है। अब दो कितनी बार है, तीन बार ले लो, दो गुना दो गुना तीन, दो, ठीक है। तीन कितनी बार है, दो बार, तीन गुना तीन। पाँच कितनी बार है, एक बार, ठीक है। यही होगा एलसीएम। कितना हो रहा है भाई, तो आठ, आठ पचे चालीस और चार नमाई छत्तीस, तीन सौ साठ हो रहा है एलसीएम। और प्रत्येक मामले में तीन शेष बचना चाहिए, तो यहाँ पर हम लोग तीन जोड़ देंगे तो तीन शेष भी बचने लगे। तो आंसर कौन हो गया, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये तो हो गया मेथड। यहाँ मेथड से भी बनाना बहुत मुश्किल नहीं था, लेकिन थोड़ा सा आगे बढ़ोगे ना, ऐसा क्वेश्चन दिखाएंगे जिसमें तीन सौ साठ प्लस तीन नहीं आएगा, तीन सौ साठ इंटू के प्लस तीन करना पड़ेगा, और उसमें के का मान एक रख के, दो रख के, तीन रख के, चार रख के, पाँच रख के, छः रख के, ऐसे रख रख के चेक करना पड़ेगा कि आंसर कहाँ जाके लड़ता है, तब तुमको महसूस होगा कि मेथड वाला तरीका कितना महंगा पड़ता है, ठीक है। अभी देखो आगे कौन सा क्वेश्चन आ रहा है, क्या कहा जा रहा है कि संख्याओं के एक अनुक्रम में से दूसरा पद ज्ञात कीजिए, ठीक है। एक अनुक्रम में से दूसरा पद ज्ञात कीजिए जिसे दो तीन आठ से विभाजित करने पर क्रमशः एक दो सात शेष बचता है। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो इन संख्याओं में ही भाग लगाना है और इन सबसे भाग लगाने पर ये सब बचना चाहिए। तो हमेशा पहले बड़ा वाला से चेक करते हैं क्योंकि छोटा से जनरली कई संख्याओं में लग जाता है, ठीक है, बड़ा वाला से कम संख्याओं में लगता है। तो आठ से भाग लगाने पर क्या लग, बचना चाहिए, सात शेष बचना चाहिए। तो भाई सात शेष तो तभी बचेगा ना जब इस सात से घटाओगे और जो संख्या प्राप्त होगा वो आठ से पूर्णतः विभाजित हो, तो जैसे सैंतीस में से अगर कोई सात घटाएगा तो क्या आएगा तीस, आठ से कटता है तो बोलोगे नहीं। इसमें से सात घटाएंगे तो क्या आएगा इकतालीस, तो आठ से कटता है नहीं। अड़तीस में से सात घटाओगे तो आएगा इकतीस, आठ से कटता है तो नहीं। सैंतालीस में सात घटाएंगे आएगा चालीस, ये आठ से कटता है तो हाँ। बस अकेला डी ही है जो आठ से कट रहा है सात घटाने पर, तो यही आंसर होगा, बाकी चेक करने का जरूरत भी नहीं है। हो गया काम तमाम इसका। <coughs> आया बात समझ में? अगला क्वेश्चन देखो, सात का वह लघुत्तम गुणज ज्ञात कीजिए जिसे आठ, बारह और सोलह से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में तीन शेष बचता हो। ठीक है, सात का लघुत्तम गुणज ज्ञात कीजिए जिसे आठ, बारह, सोलह से विभाजित करने पर तीन शेष बचता हो। तो हम लोग फिर वही काम करेंगे कि तीन घटाएंगे और चेक करेंगे कि आठ, बारह, सोलह से लगता है कि नहीं। तो इसमें से तीन घटाओगे तो बन जाएगा ये सड़सठ, इन तीनों में से किसी से नहीं लगेगा, खत्म हो गया। इसमें से तीन घटाओगे तो बन जाएगा एक सौ चौवालीस, अरे एक सौ चौवालीस तो बड़ा काम का संख्या है, ये बारह का वर्ग भी है तो बारह से लगता है, और बारह का वर्ग मतलब बारह गुना बारह है तो इसमें दो बार चार भी आ रहा है तो सोलह से भी लगता है। सोलह का पहाड़ा हो तो भी याद होगा कि सोलह नमा एक सौ चौवालीस होता है, और जिसमें सोलह से लग रहा है उसमें आठ से लगेगा ही, तो आंसर ऑप्शन नंबर सी हो गया। आया बात समझ में? बाकी इसमें तीन घटाओगे तो आएगा पैंतालीस, किसी से नहीं लगेगा, इसमें तीन घटाओगे तिरपन आएगा, नहीं लगेगा। ठीक है, तो कितना आसानी से बन गया। नहीं तो फिर क्या करते, आठ बारह सोलह का एलसीएम निकालते, फिर उससे हम लोग बनाते। चलो तुमको एक और तरीका बताते हैं, देखो एलसीएम निकालने का। अब इस क्वेश्चन में देख रहे हैं कि आठ से सोलह में पूरा पूरा भाग लगता है, तो हम लोग आठ को भूल जाएंगे, जाओ तुम्हारा कोई काम नहीं है, किसी काम के नहीं तुम, बचा कौन, बारह और सोलह, बस इसी का एलसीएम निकालेंगे हम लोग। और बारह सोलह का एलसीएम निकालने के लिए क्या करेंगे, फिर घेर घार करने का जरूरत नहीं है। सोलह बड़ा है, बड़ा वाला का पहाड़ा पढ़ो, छोटा वाला से चेक करो। तो देखो सोलह दूना बत्तीस, बारह से लगता है नहीं, कुछ करने का जरूरत थोड़ी है, पहाड़ा दोनों का पता है। सोलह तिया अड़तालीस, बारह से लगता है तो हाँ बारह चौक अड़तालीस, यही होगा एलसीएम। तो पहला संख्या तो अड़तालीस हो गया, ठीक है, और तीन शेष बचना चाहिए तो इसमें तीन जोड़ भी सकते हो, तो पहला संख्या तो इक्यावन मिलेगा, लेकिन इक्यावन ऑप्शन में है नहीं। तब फिर क्या, फिर हम लोग करते हैं अड़तालीस गुना के जोड़ तीन, ठीक है, मतलब कि के का मान पहले वन रखा, अब दो रखेंगे तो अड़तालीस दूना छियानवे जोड़ तीन कितना होगा, निन्यानवे, अगला संख्या निन्यानवे मिलेगा। उसी तरीके से अड़तालीस गुना तीन रखोगे प्लस तीन, तो अड़तालीस तिया कितना होता है, एक सौ चौवालीस जोड़ तीन मतलब एक सौ सैंतालीस। तब जाके कहीं आंसर लड़ेगा ऑप्शन नंबर सी, वो भी तीन बार में मिल गया। अभी हम पीछे क्वेश्चन में बताए थे कि पाँच पाँच छः छः बार भी रख के चेक करना पड़ता है, तो उतना समय बर्बाद करने से अच्छा है कि ऑप्शन चेक कर ले। तो आए बात समझ में किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अभी आगे और भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आएंगे जिसको कि हम लोग ट्रिक से सॉल्व करेंगे। अगर क्वेश्चन समझ में आता है तो कमेंट में ज़रूर बताइए कौन सा चैप्टर पढ़ना है, किसी क्वेश्चन में दिक्कत होती है आप बेहिचक बेधड़क लिख सकते हैं। ये आपका चैनल है, आपको पूरा सहूलियत दिया जाएगा, आपको एग्जाम में रिजल्ट दिलाने तक हम आपके साथ हैं। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।